असलाम निको और अबतुला ही वह बड़ा कातु हूँ Students, I hope you will be fine in the best condition of health and demand I am a teacher of play class It's English period Today, topic is letter A Students, आज हम workbook page number 17 करते हैं जिसमें हम A लिखना सिखेंगे ठीक है सबसे पहले हम स्टोरी देखते हैं Students, यह एमध है और यह उसका friend है एमध डेली apples खाता है लेकिन जो उसका friend है वो junk foods खाता है जिससे जैसा कि burger वगएरा तो एमध जो है वो तो healthy रहता है क्योंकि वो healthy food खाता है और जो उसका friend है वो junk food खाता है इसलिए उसका पेट हमेशा खराब रहता है और वो डॉक्टर के पास जाता है तो इसलिए हमें healthy foods खाने चाहिए ना के junk foods यहां पे circle the apple which is different आपने करना क्या है पास्किट्स में apples हैं जिसमें एक different color का apple है बाकी सारे red apple है और एक yellow apple है आपने yellow apple को circle करना है ठीक है students yellow apple को आपने circle करते लिए जी students निचे हम AI लिखते हैं आपको यह दिखाई दे रहा है AI एरो में लिखा हुआ है आपने इस dot पे pencil रखनी है और arrow से pencil को touch करते हुए आपने AI complete करने है पहले हम इस साइट पे एक तिच्छी line लगाएंगे ठीक है फिर उसी dot पे रखके दूसरी साइट को हम एक तिच्छी line लगाएंगे और फिर इस dot पे रखके स्मॉल लेटर है ठीक है AI आपने पहले जैसे हम सर्कल बनाते है मैट्स में वैसे आपने एक सर्कल बनाने ठीक है और साइट पे उसकी एक hook बना देनी है तो यह क्या बन जाएगा AI का sound ठीक है students इसी तरह आगे dots में दिया हुआ है आपने pencil को जो डार्क सा dot है उसके उपर रखके नीचे एक तिच्छी लाइन लगानी है और dots को dots के साथ मिलाते जाना है ठीक है students और फिर दूसरी तरफ हम जिस तरह पहले लिखा था उसी तरह दूसरी तरफ एक तिच्छी लाइन लगाते है और फिर इसके अंदर स्ट्रेट लाइन गाएंगे तो यह क्या हमारा है ए ए नेक्स पेस पेस रमर 18 देखे students इसमें हम ए लिखना और पढ़ना सीखेंगे ए ए ए ए ए ए एरोप्लेन ए ए एलिगेटर ए ए ए ए ए ए एरोप्लेन ए ए एलिगेटर तो students where does एन एलिगेटर लिव एलिगेटर खाह रहता है सी में ठीक है अब नीचे डॉर्ण्द में आपको ए ए दिया हुए आपने डॉर्ण्द को डॉर्ण्स का साथ मलाते हुए ए ए ए टैटर कम्प्लेट करना है ठीक है students डॉट को डॉट के साथ मलाते हुए पर दूसरे साइड पर एक दिट्सी लाइन लगाते हैं और बीच में स्ट्रेट लाइन लगाने से हमारा क्या कॉप्लेट हो गया है इसी तरह आपने ये दोनों पेजिस करने हैं स्टुडेंट्स इस पे हम बीवा लिखना और पढ़ना सीखेंगे स्टुडेंट्स सबसे पहले हम स्टॉरी देखते हैं ये एक बॉय है जो एक बस टॉप पे खड़ा हुए है वहाँ पे उसको एक बुरी अम्मा नजराती है जिनके पास एक भारी नानास वाली टोकरी है तो ये बॉय जो है उस अंटी के पास जाता है को कहता है कि क्या मैं आपकी ह्यार कर सकता हूँ तो तो वो एक देखते हैं जी बिल्कुल तो इस तरह ये बच्चा जो है वह इस की हल जाता है जिससे वह खुश हो जाती है तो स्टॉड़ांस हमें भी चाहिए कि हम एल्फ कुरें दूसरे लोगो लगानी है ठीक है एरोस से पैंसिल को गुजारते हुए एक स्ट्रेट लाइन लगानी है और फिर आपने इस तरफ एक बीबा बनाने है ठीक है स्टुडेंट्स यह कैपिटल बीबा है आपने साथ एक स्मॉल बीबा दिया हुए लैटर आपने उसको भी राइट करने बिल्कुल स्ट्रेट लाइन लगाए और फिर इसको अंदर की तरफ मौट दें तो यह क्या बन जाएगा बीबा और उपर एक एक अक्टिविटी है जिसमें आपसे पूछा हुए जिसमें आपसे काओ है ड्रा वन मौल बॉल एंड काउंट इन बॉक्स तो स्टुडेंट्स आपने क्या करने है एक बॉल उनोंने पहले से पनाया हुए एक आप आपनायेंगे तो यह कितने बॉल हो जाएंगे टू और बॉक्स में टू लिखा हुए पहले से ही आपने डॉर्ट्स को डॉर्ट्स के साथ मिलाते हुए टू कंप्लेट करने ठीक है नेक्स्ट पेस पर देखें बीब बबस ठीक है बीब बबस और आपने बिल्कुल जैसे हमने पहले लिखा है वैसे ही इसको भी डॉर्ट्स को डॉर्ट्स के साथ मिलाते हुए बीबा लिखने है ठीक है स्टुडेंट्स डॉर्ट को डॉर्ट से मिलाएं और बीबा राइट करें इसी तरह आपने ये पूरा पेस लिख लेना है ठीक है